चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। आइए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 24 सितंबर 2024 मंगलवार, आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद अष्टमी तिथि शुरू हो जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र आज रात नौ बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। उसके बाद आर्द्रा नक्षत्र का आगमन होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर तीन बजकर अठारह मिनट से चार बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर ग्यारह बजकर चौवन से बारह बजकर बयालीस तक होगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि में सुबह नौ बजकर पचपन तक रहेगा। इसके बाद मिथुन राशि में प्रवेश करेगा। आज सूर्य कन्या राशि में स्थित रहेंगे। 24 सितंबर 2024 मंगलवार को अपने सभी विचारों को एक जगह पर संजोकर सोचें। इससे जो निष्कर्ष निकलेंगे वे आपको परिस्थितियों से निपटने में काफी मदद करेंगे। उन चीजों में न फंसें जिनमें आप विश्वास नहीं रखते, इन्हें छोड़कर आगे बढ़ जाएं। हालांकि इधर-उधर की बातें करना आपकी आदत नहीं है, लेकिन कभी-कभी आपको ऐसा करना पड़ सकता है, चाहे आप चाहें या नहीं। दुनिया आपके घर की तरह है। भोजन, संगीत और अच्छी संगत का आनंद लें। आप धन के मामलों में समझदार हैं और आपके पास साझा करने के लिए कुछ संसाधन भी हैं। अपनी रचनात्मक प्रतिभा को परिवार के साथ साझा करें जो आपको प्रभावित करने के लिए तैयार हैं। आज का दिन महीने के सबसे अच्छे दिनों में से एक है। लोगों के साथ आपके व्यवहार पर आज का दिन निर्भर करेगा। बेझिझक आगे बढ़ें। नाम, धन और प्रसिद्धि आपका इंतजार कर रहे हैं। आज आप में ऊर्जा और सक्रियता की भरपूर अनुभूति होगी और आपका स्वास्थ्य पूरी तरह से आपके साथ देगा। हालांकि दिन बहुत लाभदायक नहीं हो सकता, इसलिए अपनी जेब पर नजर रखें और जरूरत से ज्यादा खर्च न करें। दूसरों की जरूरतों पर ध्यान देना अच्छा है, लेकिन बच्चों को अत्यधिक छूट देना आपके लिए समस्या खड़ी कर सकता है। आज आप ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपकी जिंदगी में विशेष स्थान रखता है। यदि आप अपनी चीजों का ध्यान नहीं रखेंगे तो उनके खोने या चोरी होने की संभावना हो सकती है। जीवन साथी के साथ हंसी मजाक और थोड़ी छेड़छाड़ आपको किशोरावस्था के दिनों की याद दिला सकती है। पूरा दिन बैठे रहने के बजाय ब्लॉगिंग करें या कोई रोचक किताब पढ़ें।
पारिवारिक मामले सुलझने से घर का माहौल सुकून भरा रहेगा। हालांकि यह समय अत्यधिक व्यस्तता और मेहनत वाला है, लेकिन आपका उदार और सहज स्वभाव आपकी सफलता का कारण बनेगा। बच्चे भी अनुशासन में रहेंगे, लेकिन लोग आपके काम में दखलंदाजी कर सकते हैं, जिससे काम की गति धीमी हो सकती है। पुरानी बातों के कारण नुकसान की संभावना भी हो सकती है। बड़े निर्णय लेते समय सही बातों पर ध्यान केंद्रित करें, भले ही आप पर किसी बात का दबाव हो। काम से संबंधित आलोचना से आपको अपने काम को बेहतर और प्रभावशाली तरीके से करने की प्रेरणा मिलेगी। टूटे हुए रिश्तों के बारे में सोचने के बजाय पूर्व प्रेम को फिर से जीवन में दखलंदाजी देने से बचें। आपकी मेहनत से बड़ी उपलब्धि की संभावना है और आप अपने पिताजी से मन की इच्छाओं के बारे में बातचीत कर सकते हैं। आपके मन में कामों को लेकर उथल-पुथल रहेगी। अपने बिजनेस में किसी को पार्टनर बनाने से बचें, नहीं तो धोखा मिलने की संभावना हो सकती है। आपको अपने किसी मित्र की मदद के लिए कुछ पैसे का इंतजाम करना पड़ सकता है। यदि आपने छुटपुट लाभ की योजनाओं पर ध्यान नहीं दिया तो कुछ अच्छे अवसर आपके हाथ से निकल सकते हैं। भाइयों के साथ मतभेद हो सकते हैं। बीती बातों को भूलकर शांतिपूर्ण समाधान पर ध्यान केंद्रित करें। विपरीत परिस्थितियों में भावनात्मक आवेश से बचें। लव लाइफ की बात करें तो इस समय आपको अपने परिवार से वित्तीय मांगों की सूची मिल सकती है। ये आपकी परिवार के प्रति उपलब्धियां हैं और आपको उन्हें पूरा करना होगा। आपको यह समझना जरूरी है कि जो चीज आपको अत्यधिक लग रही है वह वास्तव में उचित है। चिंता मत करें, क्योंकि आप सभी की उम्मीदों को पूरा करने में सक्षम हैं और इससे आपके रिश्ते की गहराई बढ़ेगी। यदि आपके पिताजी या शिक्षक किसी संकट में हैं तो आपको अपनी यात्रा रद्द करनी पड़ सकती है। विचारों के साथ साथ रूप में परिवर्तन भी आवश्यक है। प्यार का इजहार करने में देर न करें, वरना पछतावा हो सकता है। अपने शौक जैसे कला, फैशन या गायन के लिए भी समय निकालें। आज लोगों से मिलते समय थोड़ी सतर्कता रखें, क्योंकि कोई खास व्यक्ति आपको ठेस पहुंचा सकता है। किसी से बातचीत आपके दिल में प्यार का एहसास जगा सकती है। अपने साथी के प्रति रवैया सही बनाए रखें, इससे आपके संबंध और गहरे होंगे। रिश्तों में समझौता जरूरी है, लेकिन एक दूसरे के प्रति भरोसा और सम्मान अत्यंत महत्वपूर्ण है। करियर की बात करें तो इस समय धन, कीमती सामान और आभूषण आपकी ओर आकर्षित हो रहे हैं। इन्हें पाने के लिए मेहनत करें और लालच से बचें। सहयोगियों या पड़ोसियों की समस्याओं को सुलझाने में अपने परिवार को नजरअंदाज न करें। अपने लिए भी समय निकालें। आप अपने लक्ष्य की ओर लगातार बढ़ रहे हैं और अब आपको कोई नहीं रोक सकता। धन और प्रसिद्धि आपकी ओर बढ़ रहे हैं। दूसरों के प्रति आपके व्यवहार का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा।
आज मीटिंग और बातचीत के लिए दिन अच्छा है। याद रखें, आपका रवैया आपके रिश्तों को सुधार भी सकता है और बिगाड़ भी सकता है। आज आप एक प्रभावशाली व्यक्ति से समर्थन प्राप्त कर सकते हैं। उनके साथ काम करते हुए अपने काम के माध्यम से उन्हें प्रभावित करने की पूरी कोशिश करें। आप पदोन्नति या वेतन वृद्धि के लिए सीढ़ी चढ़ रहे हैं। इसके बारे में दूसरों से बात करने से बचें और सिर्फ अपने काम पर ध्यान केंद्रित करें। आपका काम ही आपकी योग्यता को प्रदर्शित करेगा। कारोबार में अपने बजट से अधिक पैसा न लगाएं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े व्यवसाय आज सफल रहेंगे और रुके हुए पेमेंट आने से आपकी आर्थिक व्यवस्था सुधर जाएगी। नौकरी पेशा लोगों को अपनी कार्य प्रणाली में कुछ बदलाव की आवश्यकता हो सकती है। दोपहर के समय आय के मामलों में कमजोरी आ सकती है और काम की अधिकता भी हो सकती है। शाम तक पुराने विवादों में विजय प्राप्त होगी और अच्छे कामों से आपकी साख में वृद्धि होगी। यात्रा सुखदायक रहेगी और नए मित्रों से मिलना संभव होगा। नए व्यापार में रुचि बढ़ेगी, लेकिन जो कार्य ठीक से चल रहे हैं उनमें अचानक बाधाएं आ सकती हैं। आप आज अपने व्यवहार में उग्रता महसूस कर सकते हैं, जिससे नुकसान की संभावना है। दिन के मध्य से स्थितियां सामान्य होने लगेंगी। अज्ञात भय और चिंता हो सकती है और सुंदरता के प्रति रुझान कम हो सकता है, जिससे मन उदास रहेगा। नौकरी में छुपे शत्रुओं से सावधान रहें। सेहत की बात करें तो आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है। हालांकि अधिक सोचने के कारण तनाव हो सकता है, जो आपकी सेहत पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। यह समझना जरूरी है कि आपकी सेहत आपके अपने हाथों में है। तनाव से बचने के लिए आपको सही तरीके अपनाने होंगे। आज इंश्योरेंस से जुड़े मामलों में आपकी किस्मत आपके साथ है। यदि आप इंश्योरेंस प्लान लेने का सोच रहे हैं तो आज सही समय है। मॉर्गेज पर विचार करने वालों के लिए भी आज का दिन शुभ है, क्योंकि सितारे बता रहे हैं कि आज लिया गया निर्णय भविष्य में फायदेमंद रहेगा। अगर आप क्रेडिट कार्ड से लेन देन की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए अनुकूल है। राशि का संयोग आपके पक्ष में है। लोन लेने का विचार कर रहे हैं तो आज कदम बढ़ाना आपके लिए सही साबित होगा और यह समय वित्तीय स्थिरता के लिए अच्छा है। जिनका रियल एस्टेट में निवेश करने का इरादा है, उनके लिए आज का दिन विशेष रूप से शुभ है। संपत्ति खरीदने या बेचने में लाभ होगा। अगर आप किसी वकील से सलाह लेना चाह रहे हैं तो आज का दिन सकारात्मक परिणाम ला सकता है। छात्रों के लिए आज का दिन ऑनलाइन एजुकेशन में दाखिला लेने का अच्छा समय है। यह आपके करियर को नई दिशा देगा।
व्यापारी आज बिजनेस सॉफ्टवेयर में निवेश कर सकते हैं, जिससे उनका व्यापार अधिक सुव्यवस्थित और लाभदायक बनेगा। क्रिप्टोकरेंसी में रुचि रखने वालों के लिए आज निवेश करना लाभकारी हो सकता है, क्योंकि सितारे आपका समर्थन कर रहे हैं। तकनीक प्रेमियों के लिए आज नई टेक्नोलॉजी से जुड़ी वस्तुओं पर खर्च करने का सही समय है, जो भविष्य में लाभकारी साबित होगा। आर्थिक मामलों में कुछ नए फाइनेंस टिप्स अपनाना आपके लिए फायदे का सौदा हो सकता है, जिससे आपकी वित्तीय स्थिति मजबूत होगी। निवेशकों के लिए आज इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी में बदलाव करना भविष्य में बेहतरीन परिणाम दे सकता है। अगर आपको पर्सनल इंजरी लॉयर से सलाह लेने की आवश्यकता है तो आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। स्वास्थ्य से जुड़े मामलों में आज हेल्थ इंश्योरेंस प्लान पर विचार करना सही रहेगा, जिससे आप और आपका परिवार सुरक्षित रहेंगे। व्यापारियों के लिए आज डिजिटल मार्केटिंग में नए तकनीकी उपाय अपनाना विशेष लाभकारी साबित हो सकता है। ई कॉमर्स के क्षेत्र में नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करने का समय भी आज अनुकूल है, जिससे आपका कारोबार बढ़ेगा। स्टॉक मार्केट में निवेश करने वालों के लिए आज का दिन बेहद शुभ है। आपकी राशि के अनुसार इसमें आपको मुनाफा होगा। स्वास्थ्य के प्रति जागरूक लोगों के लिए आज फिटनेस कोचिंग शुरू करने का अच्छा समय है, जिससे आप अपनी सेहत को बेहतर बना सकेंगे। वेबसाइट मालिकों के लिए आज वेब होस्टिंग सेवाओं में निवेश करना लाभकारी साबित हो सकता है, जिससे आपकी ऑनलाइन उपस्थिति और मजबूत होगी। अगर आप यात्रा की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए अनुकूल है। आपकी यात्रा सुखद और सुविधाजनक हो सकती है। आज ट्रैवल इंश्योरेंस लेना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। आज का उपाय, हनुमान जी की पूजा अत्यंत शुभ मानी जाती है। हनुमान चालीसा का पाठ करें और बजरंग बाण का जाप करें। साथ ही हनुमान जी को गुड़ और चने का प्रसाद अर्पित करें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।